हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है अमित परसाई और मैंने MTech किया IIT Bombay से, BTech NIT Bhopal से। एक HVAC company में मैं CFD manager के रूप में काम कर रहा हूँ। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया, ऑलरेडी मैं इस वीडियो पे लाइव सेशन ले चुका हूँ जिसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें इलेक्ट्रिकल एंड Electronics इंजीनियर्स के बारे में बताया था, कौन से ऐसे courses हैं जिसको करने से आपकी हाई पेइंग स्किल्स बन सकती है या इवन लॉकडाउन में आप जिसको सीखेंगे तो वो आगे जाकर आपको हेल्प करेगी। बट वो वीडियो बहुत लंबा हो गया था, बहुत लोगों ने क्वेश्चंस पूछा था और इस वीडियो को समराइज़ करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आप चाहें तो इस वीडियो को भी देख सकते हैं इन डिटेल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं कि हम लोग इस वीडियो में क्यों बना रहे हैं। तो आपको ऐसे पता है कि प्रोडक्शन या प्लांट जैसी जॉब में अभी सिंस लॉकडाउन के कारण बहुत सारी चीज़ें बंद हो चुकी थी, तो इसमें जॉब्स मिलना अभी फ़िलहाल के लिए बहुत मुश्किल होगा। इवन दो लॉकडाउन खुल चुका है लेकिन धीरे धीरे इंडस्ट्रीज़ पिकअप कर रही हैं, बट इकोनॉमिक रिसेशन के कारण इन इंडस्ट्रीज़ में बहुत ज़्यादा स्लो डाउन है, तो आगे जॉब्स, इस टाइप की जॉब्स मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। तो किस टाइप की जॉब मिल सकती हैं? एक ऐसी जॉब्स जिसमें लोग घर बैठ के काम कर सकते हैं। सर्विस इंडस्ट्रीज़ में इतना इफेक्ट नहीं आया क्योंकि ऑलरेडी लोग घर से बैठ के काम कर रहे थे और रिसर्च या डेवलपमेंट कर रहे थे, तो उसमें जॉब्स जो हैं वो आसानी से मिल सकती हैं और अभी भी इतना स्लो डाउन नहीं आया, तो आगे जाके ऐसी ही जॉब्स ज़्यादा मिलने वाली हैं। तो आप ऐसे ऑनलाइन टूल्स या ऐसे टूल्स कौन से सीख सकते हैं जो घर पे बैठ के आप काम कर सकते हैं या कंप्यूटर पे बैठ के काम कर सकते हैं, तो उसको हम देखते हैं जिससे आपकी जो स्किल्स है वो बढ़ सके। तो इसको मैंने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, बिगनर, इंटरमीडिएट एंड एडवांस। और बिगनर से हम इंटरमीडिएट टू advance level पे जाएंगे। जैसे जैसे ये स्किल्स हम देखेंगे वैसे वैसे इसकी कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ती जाएगी और साथ में सिंस ये स्किल्स बहुत ही कम या रेयर लोगों को पता है और इनकी डिमांड्स आगे बढ़ने वाली है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक जब लेफ़्ट टू राइट आप जाएंगे तो आपकी पेइंग कैपेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, यानी इंडस्ट्रीज़ आपको हाई पे करने के लिए भी रेडी रहेगी फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। तो let's begin. हम सबसे पहले बिगनर लेवल पे बात करते हैं। तो सिंपल सी टूल है Autocad, आप सीख सकते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल ड्राइंग्स या लेआउट के लिए बहुत यूज़ की जाती है और काफ़ी लोग इसको यूज़ करते हैं, अभी भी यूज़ करते हैं। इसको डिप्लोमा लेवल पे भी आप सीख सकते हैं और लोगों को अगर आप इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा किया हुआ है तो वो आप स्किल्स को यूज़ कर सकते हैं। इवन इस चीज़ के लिए आप फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग फ्रीलांसिंग लेवल पे Autocad ड्राइंग्स को मांगते हैं, तो आप उसको सीख सकते हैं। बिगनर लेवल पे अगर आपको कुछ भी नहीं पता है तो आप यहाँ से स्टार्ट करें। इसके बाद आप चाहे तो 3D modelling पर भी जा सकते हैं और हर 3D model softwares का एक केबलिंग टूल्स होता है, जो कि जैसे क्रियो का प्रो केबलिंग टूल है। इसमें क्या होता है कि आप इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स या इलेक्ट्रिकल बॉक्सेस या लेआउट्स में केबल्स कैसे बिछेंगी उसको देखते हैं। तो एक इससे एक प्रॉपर लेंथ ऑफ केबल पता चलती है कि कौन सा केबल कहाँ पे जाना है, और अगर ये ड्राइंग को बनाने में भी मदद करता है। तो असेंबली लाइन पे जब हम लोग इस ड्राइंग्स को देखते हैं तो डायरेक्ट आप केबल्स को शॉर्ट कर सकते हैं और उसको डायरेक्टली प्लग इन कर सकते हैं। तो इससे असेंबली का भी टाइम बचता है और प्लस मटेरियल मैनेजमेंट भी बहुत आसान होता है। तो ये प्रो केबलिंग काफ़ी यूज़ होता है इन 3D models. तो अगर आपको ये पता है तो आप स्विच कर सकते हैं 3D model पर। ये बेसिकली इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए गया, तो Electronics Engineer PCB design सीख सकते हैं। बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं जैसे OrCAD, ईगल, Altium, तो आप किसी भी सॉफ्टवेयर में चाहें तो सीख सकते हैं PCB designing. ये भी डिप्लोमा लेवल पे लोग सीखते हैं, तो अगर आप इंजीनियर लेवल पे भी सीख सकते हैं। और ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट है whenever PCB layout, PCB design, components का प्लेसमेंट, इस तरीके की चीज़ें, राउटिंग कैसे करनी है, ये सब आप इसमें लोग पहले इसमें करते हैं, then उसके बाद it will go for the printing. तो आप यहाँ पे सबसे पहले अगर चाहें तो PCB designing का कोई भी सॉफ्टवेयर सीख सकते हैं। That is all beginner level. अब चलते हैं कि इंटरमीडिएट लेवल पे क्या आ सकता है। तो इंटरमीडिएट लेवल पे आपको Embedded प्रोग्रामिंग आप सीख सकते हैं, क्योंकि बेसिकली सभी चिप्स या कंट्रोल्स लॉजिक का इंटीग्रेशन यहीं से स्टार्ट होता है। तो C, C++ आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखें, Embedded प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आप सीख सकते हैं। इसके अलावा आप अगेन PLC, SCADA, ये प्रोग्रामेबल लॉजिकल कंट्रोल, ऐसी लैंग्वेजेस आप सीख सकते हैं ताकि ये इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में हेल्प कर सके। तो इन बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में सारे इक्विपमेंट्स लगे रहते हैं, उनके मॉनिटरिंग की जाती है, ऑटोमेशन के लिए भी यूज़ करते हैं। तो आप PLC, SCADA जैसी लैंग्वेजेस वहाँ पे काफ़ी यूज़ होती है, तो आप चाहें तो ये भी सीख सकते हैं। एज ए Electronics Engineer अगर आप चाहें तो सिमुलेशन बेस्ड सॉफ्टवेयर्स को भी सीखा जा सकता है, जिसमें सबसे पहले जो लोग नॉर्मली सीखते हैं वो है Matlab Simulink, जहाँ पे बहुत सारे सिस्टम को इंटीग्रेट करना है, कंट्रोल्स लॉजिक को पहले से टेस्ट करना है, तो Simulink से पहले डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल्स को इंटीग्रेट करके सर्किट बना के आप उसको चेक कर सकते हैं। तो that is virtual without any prototype. तो आपका लॉजिक सही से काम कर रहा है कि नहीं, या आपने जो भी कंट्रोल्स एल्गोरिदम बनाई है वो काम कर रही है। इसके अलावा कंट्रोल बोर्ड्स का जब बन जाने के बाद आप उसको सिमुलेट भी कर सकते हैं कि उसमें किस तरीके का इंडक्शन, इम्पीडेंस या कम्युनिकेशन डिवाइस किस तरीके से काम कर रहा है, कैसे एंटीना काम कर रहा है, कि ये सब चीज़ें। HFSS एक Ansys का मॉड्यूल है, ये भी एक बहुत ज़्यादा डिमांडिंग इस समय चल रहा है, लेकिन इसको जानने वाले बहुत कम है। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप Ansys का ये मॉड्यूल सीख सकते हैं। इसमें एक और मॉड्यूल होता है जिसको Sherlock, अब Sherlock पहले एक अलग कंपनी थी लेकिन अब Ansys ने इसको ख़रीद लिया है, जो कि कंट्रोल बोर्ड्स के स्ट्रक्चरल एनालिसिस के लिए यूज़ होता है। यानी कंट्रोल बोर्ड्स में अगर वाइब्रेशंस हो रहे हैं या अगर बहुत लाइफ लॉन्ग टाइम तक वो चल रहा है तो किस तरीके से कंट्रोल बोर्ड सही से काम करेगा कि नहीं, इस तरीके का एनालिसिस आप Sherlock में कर सकते हैं। ये भी एक ऐसा टूल है जो कि बहुत कम लोग जानते हैं और इसकी भी डिमांड काफ़ी है।
जैसे अगर आपने सोल्डरिंग जॉइंट से अगर बहुत सारे कंपोनेंट्स को बिठाया है तो वो उन जॉइंट्स को अगर वो ज़्यादा टूटेगा तो नहीं ज़्यादा लोड में, तो इस तरीके के एनालिसिस को Sherlock काफ़ी अच्छे से करता है। तो आप इस तरीके की चीज़ें इंटरमीडिएट लेवल पे सीख सकते हैं। अब ये सब सीखने के बाद एडवांस लेवल पे क्या आता है, तो एडवांस लेवल पे डायनामिक्स एंड कंट्रोल सबसे पहले। तो ये मास्टर्स लेवल पे काफ़ी लोग सीखते हैं डायनामिक्स एंड कंट्रोल, आपको थोड़ा बहुत अपनी बीटेक लेवल पे भी सीखने को मिलेगा। ये एक इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच है, इसको ये मत समझिएगा कि सिर्फ इलेक्ट्रिकल या Electronics Engineer कर सकते हैं, इसको काफ़ी एरोस्पेस, मैकेनिकल इंजीनियर सभी लोग सीखते हैं। और इसमें आपको मल्टी फिजिक्स या सिमुलेशन कैपेबिलिटीज़, आपकी फंडामेंटल्स काफ़ी सही होना चाहिए और इसमें काफ़ी कंट्रोल्स और कोडिंग का इन्वॉल्वमेंट होता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप डायनामिक्स एंड कंट्रोल से आ सकते हैं। इसमें फील्ड जैसे एवियोनिक्स या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ का हम बोलें, एक एग्जांपल के रूप में जैसे क्वाडकॉप्टर जो आपके सामने दिखा है, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इसमें फिज़िक्स वाइज अगर इसमें फोर्सेस लग रहे हैं या कुछ भी इम्बैलेंसेस आता है तो किस तरीके से आप इसमें क्या एल्गोरिदम अंदर रहेगी जो इसको बैलेंस करेगी, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो एक कंट्रोल एल्गोरिदम इसको गवर्न करती है। तो आपको फिज़िकली कैसे प्रोडक्ट बिहेव करेगा ये सब देखने को मिलता है। या एक सैटेलाइट जब लॉन्च होती है, लॉन्च होने के बाद उसमें बाद में कौन कौन से ऑपरेशंस होते हैं, सब ऑटोमेटेड रहता है। तो ये सब सारा जो है वो एवियोनिक्स या इस तरीके के डिपार्टमेंट हैंडल करते हैं, जो कि अल्टीमेटली डायनामिक्स एंड कंट्रोल्स में आता है। इसके बाद ऑब्वियसली Machine Learning आजकल सभी जगह यूज़ हो रही है। तो Machine Learning का मकसद आप लोगों के लिए क्या हो सकता है कि रोबोटिक्स या ऑटोनोमस कार्स जैसी चीज़ें हैं जो कि अपने आप इसको लर्न करना है, एल्गोरिदम को लर्न करना है और फिर अपने आप को और मैच्योर करना है या कहा जाए इम्प्रोवाइज़ करना है। तो Machine Learning जैसी चीज़ें ऑब्वियसली काम आएंगी। रोबोटिक्स जैसे एक रोबोट को आपने डिज़ाइन किया प्लांट ऑटोमेशन या इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, तो उसके ऑपरेशंस में वो किस तरीके से अगर एक्सेप्शंस आ रहे हैं तो वो कैसे काम करेगा, तो वो सब चीज़ें आपको सोचना पड़ेगा। और आजकल इंडस्ट्री 4.0 की बात हो रही है जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें इन सब चीज़ों को यूज़ कर रही है, तो आप यहाँ पे ये चीज़ें सीख सकते हैं जिसमें आपको हाई इसमें स्किल्स आपको मैथमेटिकल मॉडलिंग और प्रोग्रामिंग ये बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए। तो कोई भी एक टॉपिक प्रोजेक्ट आप अपने हिसाब से चूज़ करते हैं और उस हिसाब से Machine Learning एल्गोरिदम उसमें अप्लाई कर सकते हैं। So I think these are the things that I wanted to tell you कि आप इस तरीके की स्किल्स को सीखते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अब हम आगे चलते हैं कि ये देखते हैं कि ये जो इंटरमीडिएट या एडवांस लेवल पे जो हमने बात करी है, इन सब सॉफ्टवेयर्स को सीखे कहाँ पे। सो let's go, since आप लोगों को पता है कि मैं NPTEL का काफ़ी बड़ा फ़ैन हूँ, तो मैं आपको ऐसे ही कोर्स बताऊंगा जो कि आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। And by the way you can pay it for getting the certification और IITs कैसे कोर्स है। तो मेरे हिसाब से आप स्टार्ट Embedded सिस्टम डिज़ाइन से कर सकते हैं, जहाँ पे आपको Embedded सिस्टम्स के बारे में बताया जाएगा। Then control systems को आप बेसिक पढ़ सकते हैं। तो ये दो courses इंटरमीडिएट लेवल पे हो गए। Then robotics and controls, यहाँ से आप सिस्टम कंट्रोल्स एंड डायनामिक्स जो मैंने आपको बताया वो आपको सीखने को मिलेगा, स्पेशली फॉर रोबोटिक्स। और इंट्रोडक्शन टू Machine Learning, ये बेसिक फंडामेंटल कोर्स है Machine Learning का, और यहाँ पे आप practical machine learning with TensorFlow, तो गूगल का जो टेंसरफ्लो सॉफ्टवेयर है आप उसके थ्रू Machine Learning को अप्लाई करने का सीख भी सकते हैं। तो these are some courses that I am recommending. और जो मैंने आपको इंडस्ट्री 4.0 की बात करी थी, जिसमें इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में काफ़ी हमने जानने को मौका मिला, तो आप ये कोर्स भी ले सकते हैं उस चीज़ को जानने के लिए कि बेसिकली ये होता क्या है और किस टाइप के लोग क्या काम आपकी इंडस्ट्री के हिसाब से आप कर सकते हैं। अब इन सब स्किल्स को लर्न करने के बाद सबसे बड़ा सवाल आता है कि हम इसको जब शोकेस करेंगे अपने Resume में तो ये उठ के दिखना चाहिए। एज ए fresher अगर आप ये सब चीज़ें करते हैं, courses करते हैं, तो भी आपके Resume में अगर वो सिंपल सी कहीं छुपी रहेगी तो बड़ा मुश्किल होगा किसी को भी फाइंड करने का कि ये स्पेशलाइज स्किल आपके पास है। तो उसको सॉल्व करने के लिए हमने एक कॉन्सेप्ट है जो visual resume आजकल बड़ा चल रहा है। तो आप सबसे पहले हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं careeraplus.in, sign in कीजिए। साइन इन करने के बाद आप visual resume सेक्शन पे जाएंगे। fresher के लिए अभी बहुत 50% डिस्काउंट चल रहा है, जो कि 125 रुपये पर ईयर आपको देना है, जिसमें एक पेज का Resume मिलेगा, आप अनलिमिटेड टाइम प्रिंटिंग कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, और एक URL मिलेगा Resume शेयरिंग का, जो कि बहुत यूज़फुल है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो जब आप इसमें देखेंगे 4-5 टेम्पलेट है, कोई भी एक टेम्पलेट में अपनी इन्फॉर्मेशन डालिए और हर टेम्पलेट में आप अपने Resume को सेव कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, not a problem. आप जितनी टेम्पलेट इसमें अपग्रेड होती रहेंगी सारी टेम्पलेट्स आपके लिए फ्री। तो सबसे पहले तो टेम्पलेट 1 में जैसे अगर एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे आप अपनी स्किल्स को यहाँ से जाके एडिट कर सकते हैं। कोई भी C, C++ अपनी रेटिंग को आप चेंज करेंगे 5, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो भी आप स्किल्स को यूज़ कर रहे हैं उस तरीके से यहाँ पे अपने स्किल्स को अच्छे से शोकेस कर सकते हैं, जो कि सबसे पहले हाईलाइट होगी और फाइनली आपको एक इम्पैक्ट देगा आपके Resume में, रिक्रूटर को मजबूर करेगा कि वो देखे। अपार्ट फ्रॉम that आप चाहें तो इसको शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के बाद यहाँ पे आपको एक URL मिलेगा, तो ये एक एक्सेसिबल URL है फॉर एवरीवन। जैसे इस URL को अगर आप कॉपी करके देखेंगे तो ये कहाँ पे जाने वाला है, इसको आप देख सकते हैं। इस तरीके का वर्चुअल या visual resume आप वर्चुअली भी भेज सकते हैं लोगों को एज ए लिंक, और इस लिंक को अगर आप चाहें तो लिंक्डइन जैसी जगह पे पोस्ट भी कर सकते हैं। इसको जब पोस्ट करेंगे तो ये एक अट्रैक्टिव पोस्ट के रूप में आएगा, जिसको आप लोग क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोफाइल पे यहाँ पे ये आपकी प्रोफाइल पे रीडायरेक्ट करेगा। तो आप जैसे जॉब ढूंढ रहे हैं तो आप इस लिंक को शेयर कीजिए अपने फेसबुक या लिंक्डइन पे, जो लोगों को देखेगा, अट्रैक्ट करेगा, उससे पता चलेगा कि आपके पास क्या क्या स्किल है, और एटलीस्ट जो रिक्रूटर ढूंढ रहे हैं उनको एक प्रकार से कंपेल करेगा इसको क्लिक करने के लिए। तो ये सब चीज़ें एक साल के लिए अनलिमिटेडली फ्री है in 125 rupees, which is not a big deal for now. So I think that's all I had in this video. Hopefully ये आपको अच्छा लगा होगा। फाइनली अगर आप चाहें तो हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, English के लिए career A+, Hindi के लिए Career Opportunities, और हमारे same to get the same video in English you can subscribe our English channel career A+. इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। That's all. आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं आपको और किस के बारे में जानना है। Finally thanks for watching.